हाय गैस अभी आपके एग्ज़ाम ऑनलाइन चल रहे हैं, लेकिन आपके सबसे ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं कि सर इस पर रिज़ल्ट कब तक डिक्लेयर हो सकता है सी एस बी टू का जो अभी एग्ज़ाम चल रहा है इनका रिज़ल्ट। तो देखिए, अभी तक क्या है, कोई ठोस चीज़ें यहाँ पे अभी सामने नहीं आया है कि कब तक इनका हो सकता है। लास्ट बार इन्होंने जो अपडेट दिया था उसमें ये बताया गया था कि इन्होंने क्या किया था, जैसे एग्ज़ाम चालू हो रहा है वैसे ये यहाँ पे कॉपी चेकिंग करना चालू भी कर दिया है, ठीक है। लेकिन मैं आपको लास्ट डेटा से आपको मैं एनालाइज करके समझा सकता हूँ कि आपका कितने दिन के अंतर्गत आपका रिजल्ट आ सकता है। तो ये आपका अप्रैल मई सेशन का ही 2020 का एग्ज़ाम हुआ है, last paper B eight semester का 29 सितंबर 2020 को हुआ है। मैं आपको बी के रेफरेंस में बता रहा हूँ, अगर आप बीटेक के हो या डिप्लोमा इंजीनियर के या फिर आप फार्मेसी के हो तो आप ऐसा देख सकते हैं। तो 29 सितंबर 2020 को ये लास्ट पेपर बी का हुआ था, जो कि एट सेमेस्टर का था, और इनका जो रिजल्ट जो डिक्लेयर किया गया था बैकलॉग और रेगुलर दोनों का मिला करके 9/11/2020 को जारी किया गया था। कहने का मतलब 9 नवंबर 2020 को यहाँ पे जारी किया गया था इनका रिजल्ट, ठीक है, जो कि डिक्लेयर हुआ था। तो यहाँ पे देखिए 29 सितंबर मतलब आपका समझिए दो दिन कम आपका अक्टूबर लग गया, तो अक्टूबर का पूरा महीना और आठ दिन आपका इधर कितना नवंबर में। तो आपका जब भी एग्ज़ाम कंप्लीट होगा आपके सेशन का, ठीक है, जो लास्ट एग्ज़ाम होगा वहाँ से आप एक महीना और कुछ दिन आप मान के चलिए, उसके अंतर्गत आपका जो रिजल्ट है वो आपका अनाउंस कर दिया जाएगा, डिक्लेयर कर दिया जाएगा। बट इसके बाद भी अगर कोई ठोस न्यूज़ आता है, चाहे वो मीडिया आर्टिकल के थ्रू आए, चाहे सी एस बी टू के नोटिफिकेशन से आए, तो आपको टाइम टू टाइम अपडेट कर दिया जाएगा। चूँकि आपके डाउट्स काफ़ी आ रहे थे, तो आपका जब भी लास्ट पेपर होता है उसके महीना भर के कुछ दिन बाद आपका जो एग्ज़ाम का रिजल्ट है वो आपका आ जाएगा। चूँकि सी एस बी टू ने अपने लास्ट आर्टिकल में बताया था कि जैसे उनका एग्ज़ाम कंप्लीट हो रहा है वैसे उस एग्ज़ाम के बाद उनका क्या है, कॉपी को चेकिंग के लिए भेज दिया जा रहा है, जो आंसर शीट है वो चेकिंग के लिए भेज दिया जा रहा है।